हेलो दोस्तों, मैं हूँ raavan, आ गया हूँ एक और anime suggestion लेके दोस्तों। तो आज का एनिमे मेरे को जहाँ तक लगता है बहुत सारे लोगों ने नहीं देखा होगा करके ही लग रहा है, क्योंकि ये इतना भी ज़्यादा you know famous anime नहीं है। ओके, तो ये anime जो है ये 2013 में आया था, तो इतना भी लेटेस्ट नहीं है। 2013 दिसंबर 26 तक चला था ये anime. 24 एपिसोड्स है, एक ही सीज़न है अभी तक के लिए। मेरे को पता नहीं है कि सीज़न टू आएगा भी कि नहीं, क्योंकि वॉल्यूम्स इसका एक ही है। सो, ये कौन सा anime मैं बता देता हूँ। anime का नाम है Valvrave the liberator. Okay, तो ये एक mecha anime है। अगर तुम लोग को mecha anime पसंद है तो तुम लोग को like this is the good anime मैं बोलूँगा, बेस्ट नहीं बोलूँगा, but this is a good anime. तुम लोग देखोगे तो डेफिनेटली तुम लोग सारे ही एपिसोड्स एक ही दिन में कंप्लीट करोगे, क्योंकि it's you know eye catching, like बहुत ही तुम लोग को स्टोरी भी तुम लोग को इसमें डुबा देगा कि तुम लोग और भी देखोगे ये anime को। सो um, so, तो या अगर आप लोग को mecha पता नहीं है तो ये अब जैसे कि मैंने पहले भी बोला था, ये एक ट्रांसफॉर्मर्स टाइप कुछ बोल सकते हो जो कि यूज़ करेंगे उन लोग वॉर के लिए या फिर फाइट्स के लिए, ऐसा टाइप के लिए। तो ये स्टोरी है, आ, कौन से ईयर में स्टार्ट होता है ये तो इन लोग ने ठीक से स्पेसिफाई नहीं किया है, लेकिन seventy first year of the true era करके उन लोगों ने कैलेंडर का ये डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है। सो, या yeah, इसमें सेवेंटी परसेंट जो ह्यूमन बीइंग्स है उन लोग अर्थ छोड़ के सोलर सिस्टम में अलग अलग प्लैनेट्स या फिर एक डाइसन स्पीयर करके है, जो कि इन लोगों ने अपना आर्टिफिशियल सन बना के, आर्टिफिशियल वहाँ पे पूरा एनवायरनमेंट बना के, एटमॉस्फेयर बना के वहाँ पे रह रहे हैं। तो वहाँ पे ये स्टोरी चल रहा है at this moment Dyson sphere के ऊपर। तो यहाँ पे the world को इन लोगों ने दो सुपर पावर्स में डिवाइड कर दिया है। एक का नाम है ड्रोशिया मिलिट्री पैक्ट और दूसरा है अटलांटिक रिंग यूनाइटेड स्टेट्स करके। तो या तो ये दोनों मिलिट्री पावर्स है जो कि पावरफुल मिलिट्री पावर्स है, एंड ए न्यूट्रल नेशन भी है जो कि इस तरफ भी नहीं है उस तरफ भी नहीं है, जो कि है JIOR. तो JIOR है जहाँ पे अपना हीरो रहता है जो कि oceanic republic, I mean school जाता है, कॉलेज जाता है वहाँ पे जो है। सो Haruto Tokishima है उसका नाम, तो जो कि साकिमोरी हाई स्कूल में रहता है, मतलब वहीं पे डोम्स रहते हैं राइट, वहाँ पे रहता है, वो भी स्पीयर के मॉड्यूल 77 पे। यप, तो डाइसन स्पीयर जो कि मैंने बोला है उसमें भी मॉड्यूल्स है और मॉड्यूल नंबर 77 में अपना बंदा हारुटो रहता है दोस्तों, जिसको एक दिन you know वहाँ पे वॉर्स चलते ही रहते हैं, बीच में कुछ अटैक होता है इनके स्पीयर के ऊपर। वॉर्स एक्चुअली इन लोग एक पैक्ट बना के रखते हैं, लेकिन एक दिन अचानक से कहीं से हमला होता है, कुछ लोग ये स्पीयर के ऊपर अटैक कर देते हैं। तो ये बंदे को मिस्टीरियस पावर मिलता है जो कि है mecha. तब तक कहीं पे भी mecha नहीं है, मतलब है लेकिन इतने पावरफुल वाले नहीं थे ये स्पीयर के ऊपर। तो पहला mecha इसको कुछ तो अंडरग्राउंड कहीं पे मिल जाता है जिसका नाम है Valvrave करके उन लोग बुलाते थे। उसका एक्चुअल नाम वो है कि नहीं वो तो तुम लोग को बाद में पता चलेगा। तो उसमें उसको मिलता है और वो लेके वो अपने मॉड्यूल 77 जो है Valvrave के अंदर जाके वो डिफेंड करता है पूरा का पूरा मॉड्यूल को, और पूरा वहाँ पे जो भी लोग हैं उनके लिए हीरो बन जाता है एक ही दिन में। लेकिन इसमें एक ट्विस्ट है दोस्तों, JIOR का हीरो तो बन गया है ये, बट गॉड डैम इसको बाद में वो डिस्कवर करता है कि उसको दूसरों के ऊपर फीड करना होगा ताकि ये जिंदा रहे, इसको पावर मिले, ये ज़्यादा हेल्दी रहने के लिए इसको दूसरों के ऊपर डिपेंड करना होगा। सो <laughs> वेल uh, ये क्या पावर है अगर तुम लोग को जानना है तो तुम लोग को बाद में पता चलेगा। सो अपेरेंटली जो भी Valvrave में जाते हैं उन लोग अपना ह्यूमैनिटी खो जाते हैं, नहीं uh, उनको कुछ टाइप ऑफ ऐसे ही कुछ साइड इफेक्ट्स मिलते हैं। सो, ये पहला Valvrave है यहाँ पे ये मॉड्यूल का, बाद में uh, जो होगा सो होगा दोस्तों। तो ये Valvrave जैसे ही आता है तो जो दूसरे नेशंस जो कि मैंने बोला है ड्रोसिया और अटलांटिक रिंग जिसके बारे में मैंने बोला है, उन लोग you know इन लोग ये Valvrave को अपने लिए चाहते हैं और आते हैं नेगोशिएशन के लिए बोलते हैं, या फिर you know उनको बहकाते हैं, बहुत कुछ करते हैं, धमकियां भी देते हैं। तो अपना बंदा Haruto क्या करता है कि वो अपने दोस्तों के साथ, मतलब दोस्तों को बता देता है कि आ, मैं ही हूँ वो हीरो, लेकिन अपने पावर्स के बारे में कुछ नहीं बोलता है, मतलब अपने साइड इफेक्ट के बारे में, और अपने आप को बहुत ही कंट्रोल करने लगता है आ, ताकि वो किसी अपने दोस्त को अटैक ना करे। सो या उनको बता के वो ये मॉड्यूल को डिफेंड करके उसको एक सेपरेट नेशन के तरह डिक्लेयर कर देता है। एंड you know अपना खुद का नेशन बना के उन लोग आराम से रहने लगते हैं। लेकिन ऑफ कोर्स ये दोनों जो सुपर पावर्स है ड्रोसिया और अटलांटिक रिंग, <laughs> ये थोड़ी ना मानेंगे। तो क्या होगा, ये सब क्या है, Valvrave क्या है और इसका पावर क्या है, और भी Valvraves है क्या, एक्चुअली ये मॉडल 77 है क्या, और अर्थ का एक्चुअली उन लोगों ने क्यों you know migrate करके पूरा सभी 70% लोग क्यों निकल गए वहाँ से, ये सब जानने के लिए तो आप लोग को anime देखना पड़ेगा। तो anime का अगर मैं जॉनर बताऊं मैं आप लोगों को, तो ये जॉनर ये anime का है mecha, mecha anime, romance, drama, thriller और एक्शन फिक्शन है दोस्तों ये anime. सो आप लोग को ज़रूर पता आई I mean mean, पसंद आएगा। इसमें दो सीजन है, दोनों ही सीजन देखिएगा। इसको एनिमे लिस्ट डॉट नेट में इसको 7.1 आउट ऑफ 10 रेटिंग दिया गया है और आईएमडीबी में 6.7 आउट ऑफ 10 रेटिंग दिया गया है, जो कि बहुत खास नहीं बोलूँगा बट इट इज़ गुड. मतलब 7 रेटिंग इज़ गुड। हमारे यहाँ तो सेवन आएगा भी तो नॉर्मली सोचेंगे, बट इट इज़ गुड यार। मेरे मेरे को अच्छा लगा, उसलिए मैं आप लोग को सजेस्ट कर रहा हूँ। ऑफकोर्स मैंने भी देखा है, उसके वजह से ही बोल रहा हूँ मैं। एंड या तो ये एक Sunrise जो स्टूडियो है उन लोगों ने यहाँ पे इन लोग इसको क्रिएट किया है। और एनिमेक्स एशिया, एनिमेक्स अगर आप लोग को याद है तो एक ज़माने में हमारे टीवी में भी आया करता था एनिमेक्स करके, जो कि आफ्टर एनिमे को बैन कर दिया गया था तो तब एनिमेक्स को भी निकालना पड़ा। सो उन लोग के इंग्लिश नेटवर्क में आ, आता है, आई मीन अवेलेबल है एट दिस मोमेंट। बट uh, अगर तुम लोग चाहो तो है और भी साइट्स, नेटफ्लिक्स ट्राई कर सकते हो। मेरे को नहीं पता नेटफ्लिक्स में है कि भी नहीं, बट uh, तुम लोग चाहिए तो you know other other site से किस एनिमे की कैसा एनिमे, गोगो एनिमे, ये सब ट्राई कर सकते हो। और नाम नहीं लूँगा इससे पहले मेरे चैनल को इन लोग एनिमे लोग कुछ बोल दे। सो या इसके साथ साथ अगर इसमें मैं कैरेक्टर्स के बारे में ज़्यादा नहीं बोलूँगा, सिर्फ और सिर्फ हारूटो के बारे में ही बोलूँगा मैं। ऑफ कोर्स <laughs> जैसे कि मैंने बोला है रोमांस भी है तो ऑफ कोर्स होगा ही, but let me tell you इसमें ऐसा हेंटाई टाइप कुछ नहीं है दोस्तों, तुम लोग आराम से देख सकते हो। बट you know थोड़े बहुत बीच बीच में डबल मीनिंग टाइप हो जाता है, बट हेंटाई नहीं है, मतलब न्यूडिटी कुछ भी नहीं है। But of course <laughs> you know जब रोमांस है तो थोड़ा बहुत तो रहेगा ही ना दोस्तों। But yeah I can rest assure you that ये हेंटाई टाइप एनिमे तो नहीं है। तो अगर इसको मैं किसी एनिमे के साथ कंपेयर करना चाहूँ Uh, तो मैं नहीं कर सकता क्योंकि mecha भी है और इसमें कुछ तो सुपर नेचुरल पावर भी है। सुपर नेचुरल नहीं बोलूँगा, बस एक साइड इफेक्ट है जो कि mecha को चलाने के वजह से हुआ था अपने हीरो को। क्या ये साइड इफेक्ट सभी को होंगे, इज इट स्प्रेडेबल, या फिर सिर्फ इसी को होगा और कोई और को लाइक पता चलेगा कि नहीं इसको ये साइड इफेक्ट है, इसको ये बीमारी है करके। सो पता नहीं, बट या तुम लोग को देखना पड़ेगा ये एनिमे तभी पता चलेगा। और म्यूज़िक अगर इसका जो देखा जाए तो अकीरा सेंजू ने दिया है। अकीरा सेंजू ने अभी तक बहुत सारे एनिमेस को यहाँ पे दिया है अपना म्यूज़िक। अगर मैं देखूँ यहाँ पे तो मोबाइल मोबाइल सूट गुंडैम को भी दिया है इन्होंने अपना म्यूज़िक। बहुत सारे एनिमे से यहाँ पे मेरे लिस्ट है यहाँ पे जिसमें मैं देख रहा हूँ कि या यहाँ पे बहुत सारे एनिमे से 1992 से लेकर 2021 तक इन्होंने पूरा म्यूज़िक दिया है। बहुत सारे एनिमेस को बहुत you know it's अच्छा लगता है, लाइक सुनने में अच्छा लगता है। Instrumental anime sound track video games के लिए भी दिया है इन्होंने अपना म्यूज़िक। तो yeah man, for now that is it. Valvrave the Liberator ज़रूर जाके देखिएगा दोस्तों, इट्स एंड गुड एनिमे, तुम लोग को ज़रूर पसंद आएगा। तुम लोग दोनों ही सीज़न शायद एक ही दिन में कंप्लीट कर दोगे, ना कि मेरे जैसे। बट yeah that is it for today. And uh, अगर आप लोग को और भी चाहिए suggestions तो please let me know. Last time मैंने कुछ कोड गैस के ऊपर किया था तो बहुत सारे लोग को गुस्सा की क्या तो बहुत पता नहीं यार क्या तो कंप्लेन कर रहे थे कि बहुत सारे लोगों ने ये देख लिया होगा, आप ये वाले क्यों कर रहे हो, वो वाला करो ना करके। सो या देर यू गो, जो, जो ज़्यादा लोग को पता नहीं है वो anime के बारे में बात कर रहा हूँ at this moment. And या मैन, मैंने को, uh, जो मैं जो भी करूँगा, uh, मेरे को पता है कि बहुत सारे लोगों ने देखा होगा, बट जिन्होंने नहीं देखा उन लोगों के लिए करूँगा। एंड, uh, या जिन्होंने देखा है उन लोग में अगर कुछ पॉइंट गलत बोल भी दिया तो कमेंट सेक्शन में बता देना। एंड नो स्पॉयलर्स दोस्तों, स्पॉयलर दोगे तो धी-, सीधा बैन कर दूंगा आप लोगों को, uh, चैनल से। And, uh, please keep the comments, uh, clean, no, uh, no spoilers. That is it guys, peace, Raavan logging out, bye bye दोस्तों।